हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है नीवे की तरफ से। नीवे की फुल फॉर्म है national institute of wind energy, ठीक है। बेसिकली एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है जो कि आर एन डी इंस्टीट्यूशन के अंदर ही आता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन यहाँ पे रहने वाला है, जो कि काम करता है मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी के अंतर्गत ये काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे Notification डेट दे रखा है और यहाँ पे जो आपकी वैकेंसी रहेगी वो आपकी वैकेंसी रहेगी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी वैकेंसी निकाली गई है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा है, पूरा डिटेल में बात करेंगे, वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सअप ग्रुप या लिंक्डइन ज्वाइन नहीं किया तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, आप डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं वहां पे उन जॉब्स का अपडेट देता रहता हूं जो कि अक्सर यूट्यूब से छूट जाती है और यूट्यूब पे सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं है, तो आप अदर प्लेटफॉर्म जरूर से ज्वाइन करके रखें। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक्डइन ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ये सारे प्लेटफॉर्म के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इवन मैंने कमेंट बॉक्स में पिन भी कर रखे है, अगर आप गौर से देखेंगे तो वहाँ पे भी आपको कुछ ग्रुप्स के लिंक मिल जाएंगे, उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको बहुत सारी अपडेट दी जाएगी, ठीक है। और अगर आपने हमारा जो दूसरा चैनल है जिसका नाम है कैरियर ब्लास्टर, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना। कंटेंट अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर कर देना और खुद खुद भी सब्सक्राइब कर लेना, कंजूसी मत करना। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उसके बारे में। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको Apply link कहाँ मिलेगा। देखिए मैंने Apply link और पीडीएफ का लिंक दोनों लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रखा है, आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करेंगे और अप्लाई कर सकते हैं। पीडीएफ को डाउनलोड करके अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो आपकी वैकेंसी रहेगी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहने वाली है, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका रहेगा, ऑफलाइन आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, ठीक है। ऑनलाइन ही आपको यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करना है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे पोजीशन कौन कौन सी रहेगी, डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन रहने वाली है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वायु मित्र स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत जो कि हमारी गवर्नमेंट द्वारा चलाया जाता है उसके अंडर यहाँ पे वैकेंसी को निकाला गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पहला वैकेंसी आ रखा है वो आपका आ रखा है निमो पोस्ट प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर का वैकेंसी, टेक्निकल डिपार्टमेंट आपका रहेगा, ठीक है। आपका जॉब कोड देख पा रहे हैं, जब भी आप फॉर्म अप्लाई करो एक चीज़ का ध्यान जरूर रखना, जॉब कोड के अकॉर्डिंग ही अप्लाई करना, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट एक एक ही रहने वाला है, ठीक है। तो अगर आपने एम ई एम टेक कर रखा है इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इंस्ट्रूमेंटेशन के अंदर, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट क्लास आपका होना चाहिए, मतलब कि आपका सिक्सटी परसेंट आपका यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। अगर आपकी कैटेगरी कोई सी भी है तो भी आपका सिक्सटी परसेंट ही रहेगा। और आपके पास एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस यहाँ पे तीन साल का होना चाहिए। और अगर आपने यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर एटलीस्ट वन ईयर का वर्क किया होना चाहिए, लाइक सोलर प्लांट हो गया, ठीक है, उसके अंदर आपने एक साल का काम किया होना चाहिए, ठीक है। या फिर वाइन के अंदर काम किया तो भी यहाँ पे चलेगा, ठीक है।
और अगर आपने यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक किया इलेक्ट्रिकल के अंदर, मैकेनिकल के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक्स में या इंस्ट्रूमेंटेशन के अंदर सिक्सटी परसेंट के साथ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो आपका रहेगा पाँच साल का मांग लिया गया है। एंड यहाँ पे आपके साथ एक साल का एटलीस्ट आपका वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, लाइक सोलर वाइंड के अंदर आपके पास एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए। जॉब डिस्क्रिप्शन को अच्छे से देख लेना। और भी बहुत सारी वैकेंसी है। आपका जो सैलरी रहेगा चालीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से रहेगा, ठीक है। एज लिमिट आपका चालीस ईयर से ज़्यादा यहाँ पे नहीं होना चाहिए। बात कर लेते हैं नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में, जो कि आपका आ रहा है प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर का वैकेंसी है, मैनेजमेंट के डिपार्टमेंट में रहने वाला है, ठीक है। जॉब कोड देख लेना ध्यानपूर्वक, वैकेंसी आपका एक ही रहेगा। अगर आपने एमबीए किया एचआर के अंदर, ऑपरेशन के अंदर, अगर आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, सेमिनार, वर्कशॉप, इन सब चीज़ों के अंदर, ठीक है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और जॉब डिस्क्रिप्शन को अच्छे से देख लेना। अगर आपको कोई भाई बहन है तो उनको भी ये वीडियो शेयर कर सकता है, नॉन टेक्निकल डिपार्टमेंट से में अगर वो है तो, ठीक है। सैलरी आपका चालीस हज़ार रहेगा, चालीस साल से यहाँ पे आपका कम रहना चाहिए। नेम ऑफ पोस्ट आपका अगला देख लेते हैं, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर का है, फाइनेंस का वैकेंसी है। जॉब कोड देख लेना, नेम ऑफ पोस्ट देख लेना। अगर आपने यहाँ पे मास्टर डिग्री किया कॉमर्स के अंदर या फिर एमबी किया फाइनेंस में, पाँच साल का एक्सपीरियंस है अकाउंट फाइनेंस के अंदर, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बीकॉम किया है, सात साल का एक्सपीरियंस है फाइनेंस अकाउंट में, अप्लाई कर सकते हैं। एक चीज़ और लिखी गई है, सर्टिफिकेट आपके पास टैली का होना चाहिए। जॉब डिस्क्रिप्शन को ध्यानपूर्वक देख लेना। सैलरी काफ़ी अच्छा खासा रहेगा, चालीस हज़ार पर मंथ, चालीस साल से यहाँ पे कम का एज आपका होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट जॉब वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट वैकेंसी आ रखा है वो आपका आ रखा है वेब डिज़ाइनर का, डाटाबेस मैनेजमेंट का, पोर्टल मैनेजमेंट का यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया है। जॉब कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं और नंबर ऑफ पोस्ट आपका एक ही रहने वाला है, ठीक है। और असेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है या फिर अगर आपने यहाँ पे बी बी सी ए कर रखा है या फिर कोई कंप्यूटर से रिलेटेड डिग्री कर रखी है, बी एस सी कर रखा है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। I T C S आपका यहाँ पे डिपार्टमेंट होना चाहिए। क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपका तीन साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, जो कि आपका web designing, development, programming, coding और डी बी एस में, डी बी एम एस में यहाँ पे मांगा गया है। जॉब डिस्क्रिप्शन आप ध्यानपूर्वक अच्छे से पढ़ लेना, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सैलरी का, तो पैंतालीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपका सैलरी रहेगा। चालीस साल से आपका कम का एज होना चाहिए, ठीक है, उससे ज़्यादा के यहाँ पे एज नहीं होना चाहिए। चालीस साल का है तो भी यहाँ पे चलेगा। नेक्स्ट जो वैकेंसी आपका आ रखा है वो आपका आ रखा है प्रोजेक्ट असिस्टेंट का, टेक्निकल डिपार्टमेंट रहेगा। जॉब कोड को ध्यानपूर्वक देख लेना और नंबर ऑफ पोस्ट आपका एक रहने वाला है। और अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक के इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन के अंदर या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट आपके यहाँ पे होना जरूरी है। तीन साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, जो कि आपका यहाँ पे टी-, टीचिंग और ट्रेनिंग के अंदर भी आपका एक्सपीरियंस होगा तो काउंट होगा, उसी में ही एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कि बीटेक करने के बाद डायरेक्टली टीचिंग करने लगते हैं, पढ़ाने लगते हैं, ठीक है, और यहाँ पे वो एक्सपीरियंस होगा जो कि आपका यहाँ पे काउंट हो जाएगा। जॉब डिस्क्रिप्शन को आप यहाँ, यहाँ अच्छे से देख सकते हैं। सैलरी आपका तीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपका रहने वाला है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे एज लिमिट का, तो पैंतीस साल से आपका कम का एज होना चाहिए। पैंतीस साल या पैंतीस साल से कम का है तो भी यहाँ पे चलेगा, ज़्यादा यहाँ पे नहीं होना चाहिए।
नेक्स्ट वैकेंसी आ रखा है आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट का वैकेंसी है। बेसिकली आपका जो डिपार्टमेंट फाइनेंस का यहाँ पे रहने वाला है, ठीक है। जॉब कोड को ध्यानपूर्वक देख लेना। नंबर ऑफ वैकेंसी एक रहेगा। अगर आपने बैचलर डिग्री की है किसी भी डिसिप्लिन के अंदर, लाइक बी बी टेक भी किया या फिर कोई भी डिसिप्लिन में बैचलर डिग्री कर रखा है, अप्लाई कर सकते हैं। पाँच साल के यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है, जो कि आपका जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। जॉब डिस्क्रिप्शन आप ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। सैलरी आपका तीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से रहेगा और जो आपका एज लिमिट है वो पैंतीस साल से आपका कम का यहाँ पे होना चाहिए। पैंतीस साल का है तो भी चलेगा। अगला जो वैकेंसी निकाला गया वो निकाला गया सीनियर रिसर्च फेलो का वैकेंसी यहाँ पे रहेगा। एसआरएफ का वैकेंसी है। जॉब कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट आपका एक रहने वाला है। तो अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक किया मैकेनिकल के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। दो साल के यहाँ पे के पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि रिसर्च एक्सपीरियंस है यहाँ मांगा गया है, ठीक है। अगर आपके पास गेट स्कोर कार्ड है तो भी यहाँ पे चलेगा, या फिर अगर आपने एम ई एम टेक कर रखा है, ठीक है, मशीन डिज़ाइन के अंदर, कैड के अंदर, सी ई के अंदर या फिर रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिजायरेबल यहाँ पे आप देख सकते हैं एरो इलास्टिक मॉडलिंग मांगा है, मैकेनिकल टेस्टिंग मांगा है, वाइंड एनर्जी सिस्टम मांगा है। पैंतीस हज़ार प्लस एच आर आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सैलरी काफ़ी यहाँ पे इनका बढ़िया रहेगा। एज लिमिट की बात करें यहाँ पे थर्टी टू ईयर यहाँ पे एज लिमिट रहेगा फॉर ए जनरल कैंडिडेट, ठीक है। और बाकी S C S T candidate को यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। पाँच साल का age relaxation S C S T candidate के लिए, तीन साल के यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट को दिया जाने वाला है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट जॉब वैकेंसी के बारे में। बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट है, परचेज एग्जीक्यूटिव का है, पोस्ट कोड देख सकते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसी एक है, बैचलर डिग्री की है, पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका कोई भाई बहन है तो उनके वीडियो सजेस्ट कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, देखिए अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली प्रोवाइड करा दूंगा। इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, आपको यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा, फिर आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, देन फिर आपका फाइनल आपका सिलेक्शन होने वाला है। सैलरी काफ़ी आपको यहाँ पे बढ़िया प्रोवाइड की जाने वाली है। बात कर लेते हैं यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। जो आपने ऊपर देखा था फॉर ए जनरल कैंडिडेट था, उनमें उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एज रिलैक्सेशन रखा गया है। S C S T candidate पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट तीन साल का, P W D you are के अंदर है तो आपको दस साल का, P W D O B C के अंदर है तो तेरह साल का, अगर S C S T candidate है तो यहाँ पे पंद्रह साल के यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने साफ साफ बोला है कि no T A D A shall be provided attending test और या फिर इंटरव्यू। यहाँ पे इंटरव्यू और टेस्ट दोनों में से कुछ एक हो सकता है। अगर आप टेस्ट या इंटरव्यू अटेंड करते हैं तो आपको टी ए डी ए नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि आप यहाँ पे देख पाएंगे। बाकी अच्छी अपॉर्चुनिटी अप्लाई जरूर कर देना। अप्लाई लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका स्टार्टिंग कब से हो चुका है, ये तेरह चार दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। मतलब कि तेरह अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है और लास्ट डेट इसका ट्वेंटी नाइन अप्रैल यहाँ पे रहने वाला। उससे पहले पहले आपको अप्लाई कर देना है। ये जो लिंक है इस पर क्लिक करके आपको डायरेक्टली अप्लाई कर देना है। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं। बढ़िया अपॉर्चुनिटी, अप्लाई जरूर कर देना मेरे भाई। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए मिला सकें। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप डायरेक्टली वहाँ पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।